इसीदे तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जो आपर सरदार पटेल की मूर्ती पर माल्यारपन क्या है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने और लोगों का अभिवादन कर रहे हैं तस्वीरों में आप साफतार पर देख सकते हैं तो सबसे पहले एरपोर्ट और एरपोर्ट के बार सीधे माल्यारपन करने के लिए पहुचे हैं और साथ में राश्ट्रिय अध्यक्ष अमिश्रा भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मौझूद हैं तो बीजेपी दफ्तर से कारकरताओं को समद्ध भी करेंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जैसा कि कल ही बताय गया था तो यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जो आप पर एयरपोर्ट से इंद्रा ब्रिस तक प्रधान मंत्री नरेंद मोदी का मिनी रोड़ शो और मूर्ति का माल्यारपन क्या और यह तस्वीर है तो यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद मोदी का काफला और किस तरह से आसपास जनता का हुजूम उबड़ा है वो तस्वीरों में आप देख सकते हैं यहाँ पर अपनी मा का अशिरवाद लेंगे बीजेपी दफ्तर से कारकरताओं को सम्मुधित करेंगे यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं यह पूरा काफला प्रधान मंत्री नरेंद मोदी का जाता हुआ माल आरपन के बाद कि यह तस्वीरें जोहाँ पर तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस सरसर से रोड की बात करें यहां से काफला आता हुआ और आसपास आप देख सकते हैं किस समर्थकों की जन्ता की यहाँ पर हुजूम उम्रा हुआ है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को देखने के लिए विवादम करें तो यह तस्वीरें और दूसरी तस्वीरें हम आपको यह दिखा रहे हैं जहाँ पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का मिनी रोड़ शो जीत के बाद गुजरात में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और मा का आशिरवात लेंगे कुछ ही देर में और उसके बाद कारकरताओं को बीजेपी दफतर से सम्मुधत करेंगे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और आपको बता दें कल काशी भी जाएंगे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी उन्होंने कहा कि जिस एक शांदार जीत वहाँ से मुझे मिली है वहां के जनता को धनवाद करने मैं काशी आऊंगा ये भी का गया था तो कल काशी का दोरा और उससे ठीक पहले आज गुजरात में है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और कुछी देर में मा हीरा बैन से मिलेंगे आशिरवाद लेंगे उनसे और उसके बाद बीजेपी के दफ के सुम है एक जलक देखने के लिए यह साफ़ तर पर समझा जा सकता है और पुलस प्रिषासन की का सरग्षा के पोक्ता इंतिजाम् साफ अरे सवीरों के माध्यम से समझा जा सकता है तो यह तस्वीरे हैं गुजरात की जहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद मोदी पहुच चुके हैं उनका मिनी रोडशो माका अशिरवाद लेंगे और उसके बाद बीजेपी दफ्तर की दरसल यह तस्वीरे हैं किस तरह से जनता का हुजू में आप रुमड़ा है यह तस्वीर तो जीत के बाद गुजरात में है प्रधानमंत्री नरेंद मोदी और यह सीधी तस्वीरे हैं हम आपको बीजेपी दफ्तर की दिखा रहे हैं जहाँ पर कुछी देर में कारकरताओं को सम्मुदित करेंगे प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी तो यहरपोर्ट से इंद्राबरिश तक का रोड़ शोर उसके बाद इंतजार किया जा रहा है बीजेपी दफ्तर में माहीरा बेंड का भी आशिरबाद लेंगे प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी कि इससे आप के लोज kicking उत्तं के परतंजार कि पहले पुषपांजली अ Stamp की तस्वीर एक पीजे ड़्सवीर आंप मेत्रों ने तर आता विने द्रसल इंद्राब्रिश की तस्वीर हैं पहली तसवीर हम आपको दिखा देते हुए सरदार पटेल के प्रतिमा पर यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और फिर आपको तस्वीरे खानपुर के जेपी चौक पर जनसभा को समुधित करेंगे रात आठ बजे का कारक्रम बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरिन मुदी अपनी मास से मिलकर उनका आशिरवात लेंगे थोजार चौदा के अगर बात करें जीत के बाद भी प्रधानमंत्री नरिन मुदी अपनी माक का आशिरवात लेने गुजरात गये थे और इस बार 2019 की बात करें तो एक बड़ी जीत के लिए कि माक का आशिरवात लेंगे प्रधानमंत्री नरिन मुदी उससे पहले आपको बता दे अभी कुछी देर में बीजेपी दफ्तर पहुचकर कारकरताओं को सम्मोधित करेंगे जेपी चौक से प्रधानमंत्री नरिन मुदी सबसे पहले आपको उता दे एरपोर्ट से बाहर निकले सरदार पटेल की मूर्टी पर पुषपांजुली की और उसके बाद आपको बता दे उनके साथ विजयरूपानी अमिशा भी मौजूद थे और इसके बाद आपने तस्वीरों में देखा है हमदावाद में किस तरश से सडकों पर प्रधानमंत्री नरिन मुदी का काफिला निकला और अब इंतिजार क्या जा रहा है बीजेपी दफ्तर में प्रधानमंत्री नरिन मुदी जनसभा को वहां सम्मोधित करेंगे और इसके बाद ये कहा जा रहा है कि राध आठ बजे अपनी मा से मिलेंगे आशिरवाद लेंगे 2014 में भी जीत के बाद प्रधानमंत्री नरिन मुदी अपनी मा से मिलने गुजरात पहुचे थे और कल की बात करें तो वारंसी का दौरा है प्रधानमंत्री नरिन मुदी का उन्हें भारी मतों से जीत मिली है वारंसी से और उन्होंने खुट ट्विट कर इसकी जानकारी दी थी कि 27 मै को काशी यानि की कल आऊंगा मुझ पर दुबारा भरुसा करने वाली जंता का शुक्रियादा करूंगा यह प्रधानमंत्री नरिन मुदी की तरफ से कहा गया था तो यह तस्विरें चहांपर सरदार पटेल की मूर्ती पर माल्यार पंड किया और आपको बता दें हमेश्टा और विजरुपाणी उनके साथ मौजूद रहे और साथ ही इसके बाद एक मिनी रोड शो यहां पर हमें प्रधानमंत्री नरिन मुदी का देखने को मिला सर्गो पर किस तरह से जंता का हुजूम उमडा था सुरक्षा के भी पुक्ता इंतिजाम किये गए था यह हमने इस साफ दोर पर देखा सुर्जार परटेल की प्रित्मा पर पुश्प अर्पित किये और कुछी देर में यह कहा जा रहा है कि बीजेपी दफ्तर पहुचेंगे प्रधानमंत्री नरिन मोदी उनका अश्यरवाद लिए और ठीक उसी तरह दोजार उनीस में भी प्रधानमंत्री नरिन मोदी आज यानि की रात आट बजे का समय बताया जा रहा है जब निमास से मिलेंगे उनका अश्यरवाद लिए और कल के कारकरिम के अगर बात करें तो कल कहा जा रहा है कि आट तो यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जो आपर सरदार पटेल की प्रतिमा पर पुश पुश पांजली अर्पित करी और उसके बाद खानपुर के जेपी चौक पर आप जनसवा को सम्मुदित करेंगे प्रधान मंतरी नरिन मुदी के सरे से बीजेपी दफ्तर के बाहर लोगों का हुजूम उम्ड़ा है ये भी तस्वीरों के माध्यम से हम आपको लगातार दिखा रहे थे आज रात आट बजे का समय लगभग बताये जा रहा है जब अपनी माध से मिलेंगे आशिरवाद लेंगे माका 2014 की बात करें तो जब जीत दर्च कराई थी प्रधान मंतरी नरिन मोदी ने तो अपनी माध से मिलने के लिए पहुचे थे उनका आशिरवाद लिया था और कल क की बात करें तो मोदी कि कल वारांट सी में रहेंगे वारांट सी का दौरा है वहां की जनता का शुक्रियादा करेंगे एक शांदार जीत के बाद प्रधान मंतरी नरिन मोदी की तरफ से खोड़ ट्विट किया गया था कि 26 माई को गुझराज जाओंगा माध से मिलने आशिरवाद लेने और 27 माई को काशी की जनता का शुक्रियादा करूंगा कि कुछी देर में बीजेपी के कार करता हों को संबुधित करेंगे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी लोग सबच नौ में भारी बहुमत सजीत के बाद गुझरात पहुचे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी सरदाल पर टेल की प्रितिमा पर पुष्पांजली अर्पित की उसके बाद एक मिनी रोडशो की जलकिया हमें देखने को मिली और अब बीजेपी दफ्टर से कार करता को समझत करेंगे वहां भी जन सहलाब उमड़ा हुआ है तो ताज पोशी से पहले मोदी अपनी मा से मुलाकात करेंगे उनका अशिरवाद लेंगे 2014 की बात करें तो 2014 में भी ठीक इसी तरह माक का अशिरवाद लिया था और उसके बात कि ये तस्वीरे 2019 की बात करें तो आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अपनी मा से मिलेंगे लगभग 8 बजे का इस समय बताया जा रहा है साड़े 9 बजे ये बताया जा रहा है कि राजभवन में आराम करेंगे और कल वारांट सी का दौरा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का तो ये तीन तस्वीरे पहली तस्वीर है बीजे पी दफ्तर की दूसरी तस्वीर है मिनी रोडशो की जहां आप तस्वीरों में देख सकते हैं एक मिनी रोडशो और तीसरी तस्वीर है सरदार पटेल की मूर्ती पर पुश्पांजली अर्पित करने की त्रेमियों तस्वीर अपने आप में बहुत खास की जीत के बाद सीधे गुझरात और इसके बाद माँ से आशिरवाद लेने के लिए रात-अट बज़े करी पहुंचेंगे 2014 की बात करें तब भी इसी तरह जीत के बाद माँ का आशिरवाद लेने के लिए पहुंचे थे लगभग आठ बजे का ये समय बताया जा रहा है और लगातार इंतजार क्या जा रहा है बीजेपी दफ्तर पहुचेंगे कुछी देर में प्रधान मंत्री नरिंद मोदी और वहां से जनसबा को समोधित करेंगे पहली तस्वीर में आप देख सकते हैं किस तरह से कारकरताओं का जनता का हुजूम यहाँ पर उमड़ा है बीजेपी दफ्तर की ये तस्वीरे हैं दूसरी तस्वीर एक मिनी रोड़ शो और तीसरी तस्वीर पुष्पांजुली अर्पित की सरदार पटेल की मूर्थी पर अभी उम्मीद लगाई जा रहे है कुछी तेर में पहुचुएंगे बीजेपी दफ्तर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और इसके बार जनसबा को सम्मुधित करेंगे कारकरताओं को सम्मुधित करेंगे तो बताये जा रहा है लगातार बीजेपी दफ्तर पहुचने वाले हैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी तीन तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं चीत के बात गुजरात में हैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी 30 माई का समय बताया जा रहा है ताच पोशी के लिए और ये पहली तस्वीर में आप देख सकते हैं बीजेपी दफ्तर पहुँच चुके हैं प्रदान मंतरी नरेन मोदी उनके साथ अमिशा यहाँ पर मौझूद हैं और साथी गुजरात के सीम भी उनके साथ मौझूद हैं लोगों से बाचीत करते हुए कारकरताओं से मिलते हुए अभिवादन से कार करते हुए पहली तस्वीर में हम आपको दिखा रहे हैं और कुछी देर में ये कहा जा रहा है कि यहाँ से ही जनसवा को गुजरात के कारकरताओं को समोधित करेंगे प्रदान मंतरी नरेन मोदी तो कुछी देर में जनसवा को समोधित करेंगे प्रदान मंतरी नरेन मोदी और रात आठ बज़े का समय बताया जा रहा है मास से मिलेंगे ताजपोशिस से ठीक पहले अपनी मा काशिरवाद लेंगे प्रधानमंत्री नरिन्दरमोदी और यह सीधी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं मंच की जहाँ पर कुछी देर में जहां से प्रधानमंत्री नरिन्दरमोदी जनसबा को कारकरदाओं को समद्द करेंगे किस तरह से बीजेपी के दफ्तर बाहर भीड उम्री हुई है यह साफ़तोर पर आप यहां से देख सकते हैं